रात में सोने से पहले बस ये छोटा सा काम करके सो जाए, आपके बाल ज़मीन तक लंबे, रस्सी से भी मजबूत और कोयले से भी काले हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको भी लंबे बालों की ख्वाहिश है पर बाल जो है लंबे नहीं हो रहे हैं, गंजपन की समस्या हो गई है, बाल कमर से भी ऊपर के बाल हो गए हैं, बाल बहुत ही रफ है, ड्राई हैं, चोटी बहुत ही पतली हो रही है, तो बस इन बीजों को अपने बालों में मेरे बताए हुए तरीके से लगाना स्टार्ट कर दे। आपके टकले सिर पे भी नए बाल उगने स्टार्ट हो जाएंगे, बाल जो है ज़मीन को छूने लगेंगी, बाल इतने मोटे होंगे कि आपके हाथों में नहीं आएंगे और हेयर फॉल तो बिल्कुल होगी नहीं, क्योंकि आज जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ ये सबसे बेस्ट तरीका है बालों में ऑयलिंग करने का। और ये दो चीज़ें जो हम इस रेमेडी में यूज़ करने वाले हैं, यानी फेनुग्रीक और अनियन सीड, इसे आयुर्वेदा में हमारे बालों में मेडिसिन के रूप में काम करती है, ये बताया गया है। जिस तरीके से हम कभी बीमार पड़ते हैं तो हम मेडिसिन लेते हैं ठीक होने के लिए, अपने बॉडी को चलाने के लिए फूड लेते हैं, वैसे ही ये हमारे बालों के में काम करती है, यानी आपके बालों में ये मेडिसिन के रूप में वर्क करती है। इसलिए अगर आपके बालों में कोई भी समस्या है, ईचिंग हो रही है, बाल टूट रहे हो या बाल जो है पतले हो गए हैं, स्कैल्प शो हो रही है, बालों में बिल्कुल भी चमक नहीं है, ये सारी समस्या जो भी है ना, इसके इस्तेमाल करने से हमेशा के लिए दूर हो जाने वाली है। बाल जो हैं रस्सी से मजबूत और ज़मीन तक लंबे होंगे, घने होंगे, काले होंगे। दूसरी चीज़ हमें यहाँ पर लेना है मस्टर्ड ऑयल, जो कि बहुत ही ईजिली आपके किचन के डब्बों में रखी होगी, जो कि आप डेली खाने बनाने के लिए यूज करते हैं। बस आपको वही मस्टर्ड ऑयल लेना है। बहुत ही कम लोग जानते हैं सरसों के तेल से आपके बाल जो हैं काले होते हैं, बाल चमकीले होते हैं, बाल मजबूत भी होते हैं और जो भी आपके बालों में समस्या है हमेशा के लिए दूर हो जाती हैं। पहले के ज़माने में हमारी दादी नानी माँ अक्सर अपने बालों में मस्टर्ड ऑयल का यूज करती थी, जिससे कि उनके बाल इतने काले घने मुलायम होते हैं। तो हम भी इस ऑयल को मस्टर्ड ऑयल में ही बनाने वाले हैं, जिससे कि इसके बेनिफिट बालों को अच्छे से मिल पाए और बाल जो है काले घने लंबे मुलायम हो। और इस ऑयल को हम बनाना स्टार्ट करेंगे। इसके लिए आपको एक मोटे तले का बर्तन लेना है, जिसमें भी इस ऑयल को प्रिपेयर करना हो आप ले लें। मैंने यहाँ पे दो स्पून करीब लिया है फेनुग्रीक और यहाँ पे अनियन सीड, दोनों को मिक्स करके ले लिया है। आपको भी इतना ही लेना है, आप इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकती हैं। फिर आपको लेना है यहाँ पे आधे कप के करीब यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल। आप यहाँ पे कोकोनट ऑयल, सेसमे ऑयल या चाहें तो जैतून का तेल भी यूज कर सकती हैं। लेकिन अगर आपके बालों को जल्दी से लंबा घना काला करना है तो यहाँ पे आप सरसों का तेल ही लें, क्योंकि कोकोनट ऑयल को इसे बनाने में क्या होता है, जब इसे अपने बालों में आप लगाएंगे तो कोकोनट ऑयल जो होती है स्कैल्प में जम जाती है विंटर के टाइम में, और अच्छे से अगर आप क्लीन नहीं करोगे तो बाद में चल के यही डैंड्रफ बन जाते हैं। इसलिए विंटर में बेस्ट होता है मस्टर्ड ऑयल, जिससे कि बाल काले भी होंगे और ये आपके बालों में स्कैल्प में नहीं जमेगा। तो आप यहाँ पे तिल का तेल या सरसों का तेल ही ले इसे बनाने के लिए। तो इस तरीके से आपको इसमें मिला देनी है और ये ऑयल बहुत ही जल्दी से बनकर रेडी हो जाएगा। इसे बना के आप लंबे टाइम तक रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा।
किसी भी एज के लोग इसे लगा सकते हैं। सफ़ेद बाल को काला करना हो या पतले बालों को घना करना हो, हेयर को लंबा करना हो, हर चीज़ से ही आपके बालों को बेनिफिट ही देगी। तो अब इसे हम कुक करेंगे। तो आपको बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे कुक करना है, चलाते रहना है। कुछ टाइम के बाद देखेंगे आपको इसका जो कलर है बिल्कुल चेंज होता हुआ दिखेगा, यानी जो फेनुग्रीक है और अनियन सीड जो है इसमें, इसका जो कलर है डार्क होना स्टार्ट हो जाएगा और इस तरीके से बबल्स आने स्टार्ट हो जाएँगे, यानी जो इसके बेनिफिट है अच्छे से हमारे ऑयल में आ चुके हैं। बस आपको उसी टाइम पे क्या करना है, फ्लेम को ऑफ कर देनी है और ऐसे ही इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है, जिससे कि इसके बेनिफिट गुडनेस अच्छे से ऑयल में आ जाए। और जब इस ऑयल को हम अपने बालों में लगाएं तो हमारे बाल जल्दी से लंबे होने स्टार्ट हो और बालों का झड़ना बंद हो जाए और बाल जो है मजबूत हो। तो ऑयल जो है हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। बस आपको इसी टाइम पे इसे अलग कर लेना है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन इसे लगाने में आपको परेशानी होगी, इसलिए आप इसे अलग ही कर लें। आप यहाँ पर चाय छन्नी की हेल्प से, किसी कपड़े से या चाहें तो ऐसे भी इसे छान के निकाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि बहुत ही आसानी से अलग हो जाता है। इस तरीके से एक क्लीन कटोरी में आपको निकाल लेना है। मैंने यहाँ पे तीन से चार दिनों के लिए ही अपने बालों के लिए बनाया है। अगर आपको इसकी क्वांटिटी ज़्यादा करनी है तो आप यहाँ पे तेल ज़्यादा डालें और इसकी फेनुग्रीक को अनियन सीड की क्वांटिटी को बढ़ा दें और इस ऑयल को आप वन वीक के लिए, टू वीक के लिए, एक मंथ के लिए भी बना के रख सकती हैं और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अपने बच्चों को, किसी भी एज के लोग हो, लड़की लड़का जो भी हो, आप अपने बालों में हर तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं। सफ़ेद बालों के लिए, झड़ने बालों की समस्या है उसे रोकने के लिए तो ये था तरीका इसे कैसे बनाना है और इसे कैसे यूज करना है मैं आपको बता रही हूँ। सही तरीके से यूज करेंगे तो इसके डबल फ़ायदे मिलते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको क्लीन कटोरी में इसको अपने बालों के हिसाब से इसकी क्वांटिटी ले लें। फिर अपने बालों में अच्छे से आपको कोम कर लेना है। फिर इस तरीके से हल्के हाथों से आपको फिंगर की हेल्प से मसाज करते हुए लगाना है। पूरे बालों में मसाज करना है आपको कम से कम आठ से दस मिनट के लिए आपको मसाज करनी है, जिससे कि अच्छे से आपके बालों में, अच्छे के बालों की जड़ों में जा पाए और इसकी गुडनेस अच्छे से आपके बालों को मिल पाए। आपने अक्सर देखा होगा हमारे फ्रंट एरिया के बाल जो है उड़ जाते हैं सोने के टाइम पे, या हमारे बाल जो हम उठते हैं तो बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तो आप क्या करें, जहाँ भी आपके बाल वहाँ पे लग रहे हैं बहुत ही हल्के हो गए हैं, कम हो गए हैं या वहाँ से गायब हो गए हैं, तो आपको उस एरिया में फोकस करना है। यानी वहाँ पे आपको इस तरीके से जैसे मैंने आपको शो किया है आपको वैसे ही मसाज करनी है, जिससे कि वहाँ पे न्यू बेबी हेयर ग्रो जो है होनी स्टार्ट हो जाएंगे। तो हेड को डाउन करके भी आपको पूरे बालों में मसाज करनी है, जिससे कि अच्छे से पूरे बालों में अप्लाई हो जाए, कहीं भी आपको नहीं छोड़ना है। और ये बेस्ट तरीका होता है बालों में ऑयलिंग करने का। ऐसे करने से इस ऑयल के डबल फ़ायदे आपके बालों को मिलेंगे और आपको बालों की लेंथ को भी इस तरीके से नीचे के ऊपर की ओर से खींचते हुए आपको अप्लाई करना है। इससे आपके बाल स्ट्रेट भी होंगे और जो दो मुँहे बालों की समस्या है नहीं होगी। तो पूरे बालों में इस तरीके से अप्लाई करना है और बन बना के रात भर के लिए छोड़ देना है। अगली सुबह में उठ के आपको माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को धो लेना है।
हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार इसे यूज करें, आपके बाल जो हैं बहुत ही जल्दी से लंबे होंगे। पतली चोटी को मोटी करना चाहते हैं तो एक महीने के लिए इस ऑयल को बना के रख लें और यूज करके देखें। मैं गारंटी देती हूँ पतली चोटी मोटी होंगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.